Welcome to the online class. आज हम कक्षा दूसरी के पहला पाठ शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है हमारा भोजन, Our Food. तो चलिए हम बात करते हैं हमारे खा, खाने के बारे में। अब हम सुबह शाम दिन रात खाना खाते हैं, तो हम उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे कि वो क्यों ज़रूरी होता है। तो चलिए हम देखते हैं, पहले कुछ कठिन शब्द हैं उनको हम पहले देख लेते हैं। तो पहले जो है यहाँ आ रहा है शाकाहारी। तो हम जानेंगे कि शाकाहारी भोजन क्या होता है। तो जो भोजन हमें सब्जियों और अनाज से मिलता है या फिर फलों से मिलता है, उसे हम बोलते हैं शाकाहारी। ऐसा खाना जो कि हम सब्जियों से, अनाज से, फलों से, रोटी, ये जब ये सब जो चीज़ें खाते हैं, जो ज़्यादातर हमें या तो फिर अनाज से मिलती है या तो फिर पेड़ पौधों से मिलती है, उसे हम बोलते हैं शाकाहारी। अब हम देखेंगे कि मांसाहारी भोजन क्या होता है। What is non vegetarian food. तो हम इसके बारे में जानते हैं थोड़ा सा। वो खाना जो हमें मांस से या बोल सकते हैं जानवरों से, इसके हम उदाहरण देख लेते हैं। जैसे कि हम देख लेंगे मछली या अंडे। हमें ये जो मिलता है, ये जो मांस खाते हैं हम, मछली या अंडे, इन्हें बोलते हैं मांसाहारी। तो अब हम देखेंगे कि हमने यहाँ पे देखा जो हमें भोजन हमें मिलता है जानवरों से, तो अब इसमें हमें क्या होता है, हमें दूध भी और कुछ और भी चीज़ें जानवरों से मिलती है। दूध हो गया, मक्खन हो गया, तो वो भी जानवरों से मिलता है, पर वो मांसाहारी भोजन में नहीं आएगा। ऐसा भोजन जो कि हम मांस ग्रहण करते हैं, मछली अंडे, वो आता है मांसाहारी में। और जो भोजन हमें सब्जियों से, फलों से, रोटी से मिलता है, हम उसे बोलते हैं शाकाहारी भोजन। तो आइए अब हम देखते हैं यहाँ पर पौष्टिक का क्या मतलब है। पौष्टिक का मतलब है ऐसा भोजन जो बहुत सारे आपके जो बोल सकते हैं हम विटामिन बोल लीजिए या खनिज हो गया, इन सब में भरपूर होता है, इसे हम बोलते हैं पौष्टिक भोजन। ऐसा भोजन जो हमें ऊर्जा प्रदान करता है। क्या करता है ऐसा भोजन? हमें ऊर्जा प्रदान करता है। अब हम देखेंगे कि कार्बोहाइड्रेट क्या होता है। इसे शरीर का ईंधन जाना जाता है। क्या बोलते हैं? शरीर का ईंधन।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमने अभी सीखा कि शाकाहारी भोजन, जो शाकाहारी भोजन है यानी कि जो वेजिटेरियन खाना है उसे क्या क्या बोलते हैं और वो हमें कहाँ से मिलता है। तो जो शाकाहारी भोजन है वो हमें मिलता है सब्जियों से, फलों से, अनाज से। जो हम रोटी और दाल खाते हैं वो सब आते हैं शाकाहारी भोजन में। अब हम देखेंगे मांसाहारी भोजन क्या होता है। तो मांसाहारी भोजन वो होता है जो हमें जानवरों से मिलता है। इसका हमने उदाहरण देखा, मछली या अंडे। तो अब हम ये जानते हैं कि जानवरों से हमें दूध भी मिलता है, तो आप पूछेंगे क्या वो भी मांसाहारी में आता है? तो नहीं, वो मांसाहारी भोजन में नहीं आता। दूध जो होता है वो मांसाहारी भोजन में नहीं आता। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे पौष्टिक। पौष्टिक यानी ऐसा खाना जिसकी हर चीज़ में मात्रा बहुत अच्छे से हो, भरपूर हो, विटामिन हो गया या हमने यहाँ कार्बोहाइड्रेट पढ़ा या बाकी के जो भी हमको मिलते हैं वो सब उसमें वो भरपूर हो। फिर हमने पढ़ा कार्बोहाइड्रेट के बारे में। कार्बोहाइड्रेट यानी कि जो हमको शरीर को ईंधन, शरीर का ईंधन जिसे बोलते हैं। तो आइए हम देखते हैं हमें भोजन किस चीज़ के लिए आवश्यक होता है। अब भोजन एक ऐसी चीज़ है जो हमें जीवित रखने के लिए काफ़ी आवश्यक है। तो हम जानेंगे कि भोजन क्यों आवश्यक है। हम कोई भी कार्य करते हैं उसके लिए हमें ऊर्जा चाहिए होती है, ठीक है, तो ये भोजन हमें ऊर्जा प्रदान करता है। अब हमने कई कई प्रकार के अलग-अलग प्रकार के भोजनों के बारे में सुना है। कुछ आप बोल देंगे कि कुछ भोजन होता है जो राजस्थान में प्रसिद्ध है। अब जैसे इधर दाल बाटी प्रसिद्ध है, पंजाब का आप बोलेंगे कि छोले कुलचे प्रसिद्ध है, और ऐसे ही करके हर प्रकार का भोजन अलग-अलग जगह पे प्रसिद्ध होता है। अब हम देखेंगे कि जो पोषक तत्वों की हमने पहले बात की, कार्बोहाइड्रेट और विटामिन, उनके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ते हैं कि कौन-कौन से जो पोषक तत्व होते हैं वो होते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारे शरीर को उनकी काफ़ी आवश्यकता होती है। तो ये पोषक तत्व है, यहाँ पर लिखा है विटामिन, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, खनिज और ऐसे ही और भी बहुत कुछ होते हैं। तो अब हम देखेंगे कि भोजन कितने प्रकार के होते हैं। तो हमने अभी पहले पढ़ा कि शाकाहारी भोजन क्या होता है और मांसाहारी भोजन क्या होता है। तो यहाँ पे एक बार हम सब साथ में फिर से पढ़ लेते हैं। भोजन दो प्रकार के होते हैं। जो भोजन हमें पेड़ पौधों से मिलते हैं। अब ये आएगा कि शाकाहारी भोजन कहाँ से आता है, इस पे प्रश्न बनता है आपका। तो ऐसा भोजन जो हमें पेड़ पौधों से मिलता है उसे हम बोलते हैं शाकाहारी, और जो भोजन हमें जानवरों से मिलता है, अब यहाँ पे भी प्रश्न आएगा कि मांसाहारी भोजन किसे कहते हैं और हमें वो कहाँ से मिलता है। हम बोलेंगे कि जो भोजन हमें जानवरों से मिलता है हम उसे मांसाहारी कहते हैं। अब जैसे मैंने तुमको पहले भी पढ़ाया, दूध को हम मांसाहारी नहीं कहेंगे। अब उसका प्रश्न यहाँ ये बनेगा कि अगर दूध जानवरों से मिलता है तो उसे मांसाहारी क्यों नहीं कहेंगे। तो जो दूध है और जो दूध से बने उत्पाद हैं वो होते तो प्राप्त जानवरों से ही है, लेकिन वो मांसाहारी श्रेणी में नहीं आते। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब हम यहाँ पर प्रश्न ले लेते हैं।
शाकाहारी भोजन क्या है? दूसरे प्रश्न पे आते हैं हम। दूसरा प्रश्न हम लेंगे, जो मांसाहारी भोजन है वो क्या है और कहाँ से प्राप्त होता है। इनके आपको उदाहरण भी लिखने हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न हम लिखेंगे कि जो दूध है, दूध किस प्रकार के, किस प्रकार में आता है, यानी कि हम इसे बताएंगे कि क्या ये शाकाहारी है या ये मांसाहारी है। तो अब हम इन क्वेश्चंस को देख लेते हैं। दूध का आपको उत्तर इसका ये लिखना है कि ये शाकाहारी भोजन में आता है। अब हम बात करेंगे दूध के बारे में। आप सुबह, सुबह उठते ही अपने नाश्ते में भी दूध लेते हैं और रात को सोने से पहले भी दूध लेते हैं, कई बार शाम को भी लेते हैं। तो दूध इतना फ़ायदेमंद क्यों माना जाता है? दूध में ऐसी क्या बात होती है, ऐसे कौन से पोषक तत्व है जो इतना फ़ायदेमंद माना जाता है? तो आइए हम थोड़ा सा उसके बारे में समझते हैं। तो अब हम देखेंगे कि जो दूध है उसे हम बोलते हैं कि वो संपूर्ण आहार है। उसे संपूर्ण आहार क्यों बोला जाता है? दूध को संपूर्ण आहार इसलिए बोला जाता है क्योंकि उसमें सारे जितने भी पोषक तत्व बोले हम उसमें वो सारे होते हैं। जितने भी हमको मिल सकते हैं खाने से वो उससे भी मिलते हैं। तो हम ज़्यादातर देखेंगे कि हम जब सुबह का जो खाना होता है यानी कि जो नाश्ता होता है उसमें हमें ज़्यादातर दूध दूध पीने को मिलता है। तो क्यों? क्योंकि उसका ये है और वो ऊर्जा का अच्छा स्रोत है। ठीक है, दूध को यहाँ प्रश्न क्या बनता है स्टूडेंट्स, दूध को संपूर्ण आहार क्यों कहा जाता है? दूध में ऐसी क्या बात है जो उसे संपूर्ण आहार कहा जाता है? तो आज हमने उसके बारे में पढ़ा और हमने क्या पढ़ा, दूध को संपूर्ण आहार इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसमें सारे पोषक तत्व होते हैं और वह हमें उतना ही पोषण प्रदान करता है जितना कि खाना करता है, काफ़ी ऊर्जा प्रदान करता है। तो अब हम पढ़ेंगे फल, फलों के बारे में। फल पोषक तत्वों का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, यानी कि जो फ्रूट्स होते हैं वो न्यूट्रिएंट्स का एक इम्पोर्टेंट सोर्स है। फल ऊर्जा का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, यानी कि एनर्जी का एक महत्वपूर्ण स्रोत है और ये हमें स्वस्थ और मजबूत रहने में मदद करते हैं। अब हम देखते हैं, यहाँ पर पे हम देख सकते हैं कि गेहूं पड़े हैं। तो जो चावल, गेहूं, मक्का आदि होते हैं इन्हें भी मुख्य भोजन कहा जाता है क्योंकि ये भी ऊर्जा का काफ़ी अच्छा स्रोत होते हैं।
अब हम पढ़ेंगे थोड़ा सा यहाँ पर पे सब्जियों के बारे में। जो आली, आलू, फूल गोभी, टमाटर, गाजर, मूली, भिंडी है, ये सब कुछ सामान्य है, ये हमारे, हम रोज़मर्रा में खाते हैं और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब हम देखेंगे कि कुछ सब्जियों के पत्ते भी खा सकते हैं। तो हम ऐसे पत, ऐसी सब्जियों का उदाहरण देख लेते हैं। पालक हो गई और जो पत्ता गोभी हो गई, इनके आप सब पत्ते भी खा सकते हैं। तो जैसे एक पौधे के कुछ कई सारे आप है ना अलग अलग पार्ट्स जो होते हैं वो खा सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे जो लोग अंडे, मांस, मछली ये सब खाते हैं वो सब मांसाहारी कहलाते हैं, ये हमने पहले भी पढ़ा। और आमतौर पर हम दिन में तीन बार भोजन करते हैं। तो स्टूडेंट्स हम तीन बार भोजन करते हैं और सुबह वाले को बोलते हैं नाश्ता, दोपहर वाले को हम ज़्यादातर बोलते हैं या तो दोपहर का खाना या तो अल्पाहार बोलते हैं, और फिर जो रात का खाना होता है उसे हम डिनर के रूप में भी जानते हैं। तो स्टूडेंट्स आज हमने पढ़ा कि जो पौधे के कई सारे अलग-अलग पार्ट्स होते हैं उसे हम अलग-अलग तरीक़ों से भी खा सकते हैं। ऐसे ही हम आलू को ले लें तो आलू उसका एक तरह से बीज होता है। अगर आप किसी आलू को ज़मीन के अंदर डालेंगे तो उससे ही पौधा उगेगा, उससे ही अगर पौधा उगेगा तो एक तरह से उसकी बीज हुई या जड़ें हुई, तो हम उसकी जड़ें और बीज भी खा सकते हैं। और यहाँ पालक के उसमें रूप में देखा जाए तो हम उसके पत्ते भी खा सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कि जो रोटी, दूध, फल और ये सब होते हैं, हम ये सब किस में खाते हैं? नाश्ते में। तो मैंने पहले भी बताया जो दूध होता है वो ज़्यादातर हमें नाश्ते में या तो फिर रात को सोते समय दिया जाता है। तो ये किस लिए रात को और सुबह दिया जाता है, इसके बारे में भी हमने पहले पढ़ा और इसका जवाब आपको अपने उत्तर पुस्तिका में लिखना है। तो जो दिन, जो दिन का खाना है और रात का खाना है उसमें हम आम, आमतौर पर क्या खाते हैं? ऐसा पोषक तत्व जो हमको मिलता है, जो हमको ज़रूरी होता है, वो किससे मिलता है? वो हमको मिलता है रोटी से, चपाती से या तो फिर दाल से। और ज़्यादातर हमारा खाना क्या इंक्लूड करता है, हम क्या खाते हैं? चावल यानी कि राइस, सब्जी यानी कि वेजिटेबल्स और दही यानी कि कर्ड। हमने अभी फिर से पढ़ा जो हम दाल खाते हैं, रोटी खाते हैं या ऐसी ही कुछ चीज़ें। और नाश्ते में हम ज़्यादातर फल, फ्रूट, ब्रेड और दूध का सेवन करते हैं। तो स्टूडेंट्स हमने क्या पढ़ा था? सबसे पहले हमने पढ़ा था शाकाहारी भोजन के बारे में। शाकाहारी भोजन वो होता है जो सब्जियों से प्रदान होता है, या तो सब्जियों से या फलों से या पौधों से या अनाज से। फिर हमने पढ़ा था मांसाहारी भोजन के बारे में। ऐसा मांस जो हमको मछली, अंडे या ऐसे जानवरों से मिलता है उसे हम बोलते हैं मांसाहारी भोजन। फिर हमने पढ़ा था पौष्टिक क्या होता है। ऐसा भोजन जो हर पोषक तत्व में भरपूर होता है उसे हम बोलते हैं पौष्टिक। और हमने पढ़ा था कार्बोहाइड्रेट को क्या बोलते हैं? कार्बोहाइड्रेट को शरीर का ईंधन बोलते हैं, जो कि शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है।
फिर हमने पढ़ा था कि भोजन में कई प्रकार के पोषक तत्व होते हैं और हमने उसके नाम पढ़े थे। पहला हमने पढ़ा था कि उसका नाम था विटामिन, फिर हमने पढ़ा था कार्बोहाइड्रेट्स, फिर हमने पढ़ा था प्रोटीन और खनिज के बारे में, और ऐसे ही बहुत सारे होते हैं। तो तुम्हारा होमवर्क ये है कि तुम्हें जो बाकी के होते हैं पोषक तत्व उनके नाम लिखने हैं। फिर हमने देखा था कि भोजन दो प्रकार के होते हैं, एक जो पेड़ पौधों से मिलते हैं, दूसरा जो जानवरों से मिलते हैं। पेड़ पौधे वाले भोजन को हम बोलते हैं शाकाहारी भोजन, और जो मांस जो हम जानवरों से प्राप्त करते हैं उसे हम बोलते हैं मांसाहारी। फिर हम देखते हैं, हमने ये देखा था कि जो दूध और दूध का उत्पाद है वो भी तो हमें जानवरों से ही मिलता है, तो फिर वो मांसा मांसाहारी की श्रेणी में क्यों नहीं आता। अब हम देखते हैं इसके बारे में। हमने ये प्रश्न दिए थे, आपको ये नोट डाउन करने हैं और ये आपका उत्तर है। और हमने इसका जो जवाब है, दूध किस प्रकार की श्रेणी में आता है, तो हमने यहाँ लिखा था वो शाकाहारी श्रेणी में आता है। इसके बाद हमने देखा था कि जो फल और सब्जियां हैं वो भी ऊर्जा का एक महत्वपूर्ण स्रोत है और जो हमें स्वस्थ और मजबूत रखता है। फिर हमने यहाँ पर पे देखे थे गेहूं, चावल, मक्का, और इसे हम क्या ज़्यादातर संपूर्ण आहार या मुख्य भोजन भी कहते हैं। फिर हमने पढ़ा था दूध को संपूर्ण आहार क्यों कहा जाता है। दूध को क्यों संपूर्ण आहार कहते हैं? क्योंकि उसमें सारे पोषक तत्व होते हैं, जितने भी एक शरीर, एक इंसानी शरीर को पोषक तत्व चाहिए होते हैं वो सारे दूध में होते हैं, और वो ऊर्जा का बहुत अच्छा स्रोत भी है। तो इसीलिए हम दूध को ज़्यादातर सुबह उठकर नाश्ते में और रात को सोते समय ग्रहण करते हैं। इसके बाद हमने कुछ सब्जियों के बारे में पढ़ा था, कुछ ऐसी सामान्य सब्जियां जो महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि आलू, फूल गोभी, टमाटर, गाजर, मूली, भिंडी ऐसे। फिर हमने पढ़ा था कि कुछ कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जिसके हम पत्ते भी खा सकते हैं। हमने उसके उदाहरण देखे थे, पालक या फिर पत्ता गोभी। फिर इसके बाद ऐसे लोग जो हमने ये पढ़ा था, इसका हम वापस से रिव्यू कर रहे हैं, जो फिर मछली और ऐसे अंडे खाते हैं उन्हें मांसाहारी बोलते हैं। और आमतौर पर हम दिन में तीन बार भोजन करते हैं। सुबह वाले को बोलते हैं नाश्ता, दिन वाले को हम अल्पाहार बोल सकते हैं, और रात वाले को हम बोलते हैं डिनर। फिर हमने पढ़ा था कि हम ज़्यादातर नाश्ते में और रात के और दिन के खाने में क्या खाते हैं। हमने ये देखा था कि ज़्यादातर नाश्ते में दूध, फल और ब्रेड खाते हैं, और इसका कारण ये है कि जो दूध और फल और ब्रेड है ये पोषक तत्वों में भरपूर है और इसीलिए ये हमें पूरे दिन के लिए काफ़ी ज़्यादा ऊर्जा प्रदान करता है। फिर हमने देखा था कि दिन के खाने और रात के खाने में हम क्या-क्या खाते हैं। रोटी यानी कि चपाती, दाल, चावल यानी कि राइस, सब्जी, वेजिटेबल्स। अब इन सब का काम अलग-अलग है।
अब हम देख सकते हैं दही हमें क्या क्या देता है। दही हमें कैल्शियम देता है। सब्जियां हमें बहुत सारे विटामिन्स देती है। चावल हमें बहुत सारे कार्बोहाइड्रेट्स देते हैं। हमने ये पहले भी इनके नाम पढ़े हैं इन पोषक तत्वों के, आप उसको इससे जोड़ करके पढ़ सकते हैं। और जो दाल है वो भी हमें काफ़ी सारे जो विटामिन्स है वो देती है। तो स्टूडेंट्स, जो आज के क्वेश्चंस हैं हम उनको सॉल्व कर लेते हैं। दूध को संपूर्ण आहार क्यों कहा जाता है ये, और आपको शाकाहारी भोजन क्या है और मांसाहारी भोजन क्या है, इन सब के बारे में बताना है। तो हमने आज ये पढ़ा और उम्मीद है आपको सब समझ आ गया होगा। इस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।